नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम शुरू करेंगे अपनी English की बुक से lesson number four, our friend computer. बच्चों, आवर फ्रेंड मतलब हमारे मित्र। बच्चों, मित्र कौन होते हैं? मित्र वो होते हैं जो सुख दुख में हमारा साथ दें और हमेशा हमारे साथ रहें। तो यहाँ जो आज का लेसन है उसका नाम है our friend computer, मतलब हमारे मित्र कंप्यूटर। अब आप पूछेंगे कि कंप्यूटर हमारे मित्र कैसे हुए? बच्चों, अगर लॉकडाउन की वजह से स्कूल बंद ना होते तो आज ये बताना थोड़ा मुश्किल होता कि कंप्यूटर जो है वो हमारे मित्र हैं। लेकिन आज आप सभी जानते हैं लॉकडाउन की वजह से घर बैठकर आपकी पढ़ाई जो है वो किसके थ्रू हो रही है? कंप्यूटर से, लैपटॉप से या मोबाइल से। जो भी टेक्नोलॉजी है वो सारी हमें क्या कर रही है, हमारी मदद कर रही है हमें घर से पढ़ाने में और पढ़ने में। तो आइए शुरू करते हैं अपना लेसन प्री रीडिंग। तो सबसे पहले बच्चों, यहाँ हमें कुछ चित्र दिए गए हैं और इन चित्रों को आप भी पहचान सकते हैं कि ये किस किस चीज़ के चित्र दिए गए हैं। जो सबसे पहला चित्र है वो किस चीज़ का है बच्चों? ये है लैपटॉप। सेकंड जो है वो ये है कंप्यूटर। थर्ड जो है हमारे पास वो है मोबाइल फ़ोन और फोर्थ जो है वो है हमारे पास एक लैंडलाइन फ़ोन। तो बच्चों, ये चारों जो हैं वो टेक्नोलॉजी इंस्ट्रूमेंट्स हैं और ये हमारे लिए एक कम्युनिकेशन का माध्यम है। तो आइए आगे चलते हैं। Look at the pictures and answer the following questions. हमारे पास यहाँ कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आइए उन्हें करें। Question number one is name the things you see in the picture. आपने जो जो इन पिक्चर्स में देखा उनके नाम बताएं। तो उनके नाम हमने बता दिए हैं। फर्स्ट है laptop, second is computer, third mobile phone and fourth is landline phone. Next, can you tell what is common among them. तो बच्चों, चारों में कॉमन क्या है कि ये चारों टेक्नोलॉजी गैजेट्स हैं जो हमारी कम्युनिकेशन का एक माध्यम है। Next is how are they useful to us. तो ये किस प्रकार हमारी मदद करते हैं, किस प्रकार हमारे लिए आवश्यक हैं। तो सबसे पहला रीज़न तो यही है, जो आज हम सब घर पे बैठ के पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं वो किसके माध्यम से? मोबाइल फ़ोन्स और कंप्यूटर्स के माध्यम से ही।
तो यूज़फुल कैसे हुए? ये हमारी स्टडीज़ में यूज़फुल हुए। और यूजेस क्या हो सकते हैं इनके कि हम कहीं से भी और कहीं पर भी कितनी भी दूर किसी भी अपने रिश्तेदार से, अपने फ्रेंड से हम बातें कर सकते हैं इनके माध्यम से। ऐसे ही और भी अनेकों यूजेस हैं जो हम आगे पढ़ेंगे। तो आइए next question, do you have a computer at home? क्या आपके पास घर पर एक कंप्यूटर है? Have you ever used it? क्या आपने कभी इसको यूज़ किया है? How did you feel then? और आपको वो यूज़ करके कैसा लगता है? तो बच्चों, आप सबके पास, किसी के पास कंप्यूटर होगा, किसी के पास फ़ोन होगा और किसी के पास लैपटॉप होगा, तो आप सब उनको यूज़ करते हैं, डेली आप उनसे पढ़ाई कर रहे हैं, तो आपको वो कैसा लगता है? जो भी आपकी फीलिंग है वो हमें बताएं। आइए आगे चलते हैं। आगे है रीडिंग सेक्शन। आइए जो हमारा लेसन है my friend computer उसे स्टार्ट करते हैं। Hello friends, do you know who I am? I am your best friend. I am an electronic machine. I can do many useful things for you. I perform many functions. I can store all your information. I can keep your accounts. I can solve any mathematical problem very quickly. तो यहाँ क्या कहा गया है कि हेलो फ्रेंड्स, क्या तुम मुझे जानते हो मैं कौन हूँ? मैं तुम्हारा सबसे अच्छा मित्र हूँ। मैं एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन हूँ। मैं तुम्हारे लिए कई उपयोगी काम कर सकती हूँ। I perform many functions, मैं अनेकों कार्य करती हूँ। I can store all your information, मैं तुम्हारी सभी सूचनाएं स्टोर यानी जमा करना, तो जमा कर सकती हूँ। I can keep your accounts, मैं तुम्हारे हिसाब किताब रख सकती हूँ। I can solve any mathematical problem very quickly, मैं गणित की किसी भी समस्या को तुरंत हल कर सकती हूँ। आगे है I can draw beautiful pictures and beautiful buildings, मैं सुंदर चित्र तथा भवनों के डिजाइन बना सकती हूँ। I can print letters, applications, notices, reports, dialogues etcetera and also make attractive invitation cards for many occasions. मैं कोई भी पत्र, प्रार्थना पत्र, नोटिस, रिपोर्ट, संवाद जो भी है हमारी बातचीत आदि छाप सकती हूँ और अनेक अवसरों के लिए आकर्षक निमंत्रण पत्र भी बना सकती हूँ। You can play games using me, तुम मुझे यूज करके अनेक खेल खेल सकते हो। You can take test and check your answers all by yourself. तुम स्वयं ही अपनी परीक्षा ले सकते हो और अपने उत्तरों की जांच भी कर सकते हो। Do you know what I am made up of? क्या तुम जानते हो मैं किस चीज़ से बनी हूँ?
The monitor, the keyboard, the mouse, the CPU and the printer are my main parts. तो इसके computer के बच्चों क्या क्या है मेन पार्ट्स? उसके मेन पार्ट्स हैं monitor, जो टीवी स्क्रीन जो होती है इसकी, उसे हम monitor बोलते हैं। सेकंड है कीबोर्ड। तो बच्चों कीबोर्ड क्या होता है? जिसकी मदद से हम कुछ भी कमांड देते हैं, कुछ भी हम लिखते हैं computer पर। थर्ड the mouse, उसके बाद है CPU एंड द प्रिंटर, और क्या है? प्रिंटर मेरे मेन पार्ट्स हैं। I get commands from the mouse and the keyboard. मैं mouse तथा कीबोर्ड की सहायता से आदेश प्राप्त करती हूँ। The CPU is my brain. CPU मेरा क्या है? दिमाग है। The software is my soul. Software जो है वो मेरी आत्मा है। Without it I am completely helpless. इसके बिना मैं बिल्कुल असहाय हूँ, मैं इसके बिना कुछ नहीं कर सकती। I show output on the monitor. मेरा जो भी आउटपुट है, आप जो भी कमांड देते हैं, इनपुट देते हैं, उसका जो आउटपुट है वो मैं कहाँ दिखाती हूँ? वो मैं दिखाती हूँ monitor पर, स्क्रीन पर। You can print the output using the printer. तुम प्रिंटर की सहायता से जो भी आउटपुट है उसको छाप भी सकते हो। You can hear sound output through the speaker. तुम स्पीकर की सहायता से जो भी आवाज़ है, जो भी म्यूजिक है वो सुन सकते हो। In fact even visually impaired people can use me very effectively and become efficient readers. वास्तव में जो विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं, जो लोग अच्छे से देख नहीं सकते, वो लोग भी मेरा यूज कर सकते हैं और कुशल पाठक बन सकते हैं। I am an important part of all the fields of activities these days. आजकल मैं सभी प्रकार की गतिविधियों का एक महत्वपूर्ण भाग हूँ। You can see me in shops. आप मुझे दुकानों में देख सकते हैं, offices, banks, hotels, hospitals, schools, colleges, post offices, railway stations, bus stands, sea ports, airports and many other important places. तो बच्चों जो भी ये स्थान हमने बताए हैं, इन सभी स्थानों में आजकल क्या यूज होता है? Computer यूज होता है। Very soon you will see me everywhere in every house. तो बहुत जल्द तुम मुझे हर एक जगह और हर घर में देख पाओगे। So what's my name? I am an electronic device. Can you guess who I am? Friends, I am none other than your computer. तो दोस्तों, मित्रों, मैं और कोई नहीं, मैं कौन हूँ? मैं तुम्हारा computer हूँ।
तो बच्चों ये था आज का हमारा लेसन नंबर फोर। आशा करता हूँ आप सभी को समझ आया होगा। अगर इस वीडियो के बीच आपकी कोई प्रॉब्लम है, कुछ समझ नहीं आया है तो वीडियो को दोबारा से देखें। और अगर आपको ये पार्ट समझ आ गया है और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक का बटन दबाएं। बच्चों अगली क्लास में हम करेंगे इसके वर्ड मीनिंग और क्वेश्चन आंसर। आगे आने वाली वीडियोस के अपडेट्स के लिए हमारे चैनल the eduMate को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।